Hello and welcome to the history learning. अगर अभी तक आपने History Learning को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to the History Learning and press the bell icon and get notifications. मैं एक वीडियो में जो मध्यकालीन इतिहास के यात्री हैं उनको डिस्कस कर चुका हूं और मुझे याद है कि मैंने उस वीडियो में जो विजयनगर से संबंधित यात्री थे, विजयनगर और बहमनी में आने वाले, उनका मैंने जो है डिस्कशन किया था। और आज इस वीडियो में हम मुग़ल काल में आने वाले यात्रियों के क्रम की शुरुआत कर रहे हैं और उसमें जो पहला वीडियो होगा ये मुग़ल काल से संबंधित, इसमें हम लोग बात करेंगे Akbar के काल में आने वाले जो यात्री थे वो कौन-कौन से महत्वपूर्ण यात्री थे। सारे इम्पोर्टेंट क्या सभी करीब करीब मुझे लगता है इसमें जितने भी यात्री और पादरी, जितने भी मिशन, जेसुइट मिशन आए हैं, उन सब का डिस्कशन इस दो पेज में होगा। और कई बार यहाँ सवाल पूछा जाता है और मुझे उम्मीद है कि इस बार भी कुछ न कुछ इसमें से पूछा जाएगा। और इसमें डायरेक्ट अगर यात्री नहीं पूछेगा कि कौन सा यात्री Akbar के पीरियड में आया है या नहीं आया है, तो ये पूछ सकता है इसमें जो उनके द्वारा लिखा गया विवरण है, जो उन्होंने इम्पोर्टेंट सूचनाएं दी हैं, उनसे संबंधित सवाल बन सकता है, तो हम उसको देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। Akbar के काल में आने वाले यात्री, उसमें जो पहला यात्री है Akbar के काल में आने वाला वो है थॉमस स्टीवेंस। ये बहुत सारी किताबों में नहीं दिया हुआ है तो आप इसे नोट डाउन कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। तो Akbar के काल में जो आने वाला पहला यात्री है वो थॉमस स्टीवेंस है और ये मुग़ल काल में भी आने वाला पहला यात्री है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगर कभी यही क्वेश्चन पूछ दिया कि मुग़ल काल में आने वाले यात्रियों में पहला यात्री कौन था, या मुग़ल काल में आने वाला पहला यात्री कौन है, तो आप ध्यान रखें थॉमस स्टीवेंस होगा। और गोवा में रहा है ये, कितने वर्ष, लगभग चालीस सालों तक रहा है ये गोवा में, तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। ये फिफ्टीन सेवेंटी नाइन में आया था, पंद्रह सौ उन्यासी में। ईयर उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ये ध्यान रखेंगे ये पहला यात्री है मुग़ल काल में जो आ रहा है। दूसरा हमारा राल्फ फिच है, आप इससे परिचित हैं, पढ़ चुके हैं इसके पहले, मुझे पूरा भरोसा है। तो ये पंद्रह सौ अट्ठासी से इक्यानवे तक रहा है और Akbar से ये मिलने आगरा में आया था, आगरा में मिला और फिर आगरा से ही कहते फतेहपुर सीकरी जो है आगे ये जाता है। तो कभी ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि आपसे राल्फ फिच Akbar से कहाँ मिला था, तो आगरा भी ऑप्शन देगा पहली बार, या फतेहपुर सीकरी भी देगा, है ना, और इलाहाबाद दे देगा, या फिर लाहौर दे देगा, कुछ और दे सकता है। तो ये ध्यान रखेंगे जो पहले मुलाकात उसके जो मिला है वो, वो आगरा में मिला, उसके बाद फतेहपुर सीकरी गया है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और राल्फ फिच ही पहला अंग्रेज व्यापारी भी है, इसको भी ध्यान रखेंगे हम लोग। इसने क्या लिखा है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उसने लिखी है। हाँ, एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, यह महारानी एलिजाबेथ का जो है ये पत्र लेकर आया था।
तो महारानी एलिजाबेथ का पत्र लेकर आने वाला मुगल काल में जो विदेशी यात्री, उसका क्या नाम है? तो राल्फ फिच है और Akbar के काल में आ रहा है, इसको ध्यान रखेंगे। इसके साथ तीन लोग आए थे, राल्फ फिच तो है ही है और न्यूबेरी यही लीड कर रहा था, और जेम्स स्टोरी एक चित्रकार है, और विलियम लीड्स ये रत्न विशेषज्ञ है, ये भी था उसके साथ में। और ये सब तीनों जो आए थे वो टाइगर नामक जहाज़ से आए थे, इसको ध्यान रखेंगे। टाइगर नामक जहाज़ से ये तीनों आए थे। कौन कौन? न्यूबेरी उसको लीड कर रहा था, न्यूबेरी और James Story, Ralph Fitch, William Leeds. इसमें से आपसे क्वेश्चन एक बार पूछा भी गया है कि Akbar के काल में आने वाला कौन सा यात्री रत्न विशेषज्ञ था, है ना। तो ये ध्यान रखें, विलियम लीड्स से पूछा जा चुका है। और अब की हो सकता है ये पूछ दे कौन सा चित्रकार था, तो जेम्स स्टोरी, इसको याद रखेंगे। क्या लिखा है राल्फ फिच ने कि फतेहपुर आगरा से बड़ा तथा आगरा फतेहपुर लंदन से लंदन से भी बड़े हैं। फतेहपुर जो है आगरा से बड़ा है तथा आगरा फतेहपुर लंदन से भी बड़े हैं दोनों, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। तो आगरा और फतेहपुर दोनों लंदन से बड़े हैं, है ना, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और अगला जो यात्री है जॉन मिडलहॉल है, जॉन मिल्डन हॉल, ये 1599 से 1606 तक रहा और दो बार कहते हैं ये विजयनगर भी आया, ये ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। तो प्रथम बार हेक्टर नामक जहाज से यात्री आया था, तो हेक्टर नामक जहाज से आने वाला यात्री कौन सा है, इसको ध्यान रखेंगे, वो है जॉन मिल्डन हॉल। और इसकी मृत्यु अजमेर में हुई है, यहीं पर इसको दफना दिया गया है, सॉरी दफनाया इसको आगरा में गया है और इसकी मृत्यु अजमेर में हुई है। इसके संदर्भ में एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, कहते हैं ये दूत नहीं था लेकिन इसने सर्वत्र दूत होने का नाटक किया है। जहाँ भी जाता था सम्मान मिले उसको, लोग उसको जो है आदर सत्कार करें, है ना, तो इसलिए जो है बताता था कि वो ब्रिटेन के महाराज का दूत है, इस बात को कहता था, लेकिन वो ऐसा था नहीं वास्तव में। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि ब्रिटेन से आने वाला या वो कौन सा विदेशी यात्री है जो अपने आप को सर्वत्र यात्रा के दौरान जो है दूत बताता है, लेकिन तो वास्तव में वो ब्रिटेन के राजा का दूत नहीं था, तो उसको ध्यान रखेंगे, जॉन मिल्डन हॉल है। अगला है मोनसेरात, आप इससे भी परिचित होंगे। ये पुर्तगाली एक पादरी था जो फादर एक्वाविवा के साथ आया था Akbar के दरबार में। और कहते हैं कि इम्पोर्टेंट चीज़ में ये है, काबुल अभियान में Akbar के साथ रहा था ये। तो पूछेगा आपसे Akbar के काल में आने वाला वो कौन सा विदेशी यात्री था जो Akbar के साथ काबुल अभियान पर गया था, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे।
अगला, अगला देखिए कौन इंपॉर्टेंट है। हाँ, और वही जो फादर मोनसेरात है, ये मुराद का शिक्षक भी अपॉइंट किया गया था। मुराद Akbar का लड़का था जिसकी मृत्यु अत्यधिक शराब पीने से हुई थी, इसको ध्यान रखें। और ये वो जो मोनसेरात है उसने बालनाई संप्रदाय का भी उल्लेख किया है, है ना, तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला है गोल्डी नामक एक यात्री था जो Akbar के काल में आया था, आप शायद इससे नहीं परिचित होंगे तो इससे ध्यान रखेंगे, ये भी Akbar के काल में आने वाला एक विदेशी यात्री है। और फिर ईसाई मिशनरी तीन बार इसके समय में आए हैं, तीन मिशन आए हैं, तीनों इम्पोर्टेंट हैं। जो प्रथम मिशन आया है पंद्रह सौ अस्सी में आया है, ये फतेहपुर सीकरी में आया है। और इसके इसमें कौन कौन लोग शामिल थे? एक्वावीवा, मोनसेरात और एनरिक्वेज, तो ये तीन लोग इसमें शामिल थे। द्वितीय मिशन पंद्रह सौ इक्यानवे में आया है जो लाहौर में आया था। इसमें एडवर्ड लोटेन लेटोन और क्रिस्टोफर डिवागा, और लाहौर में एक इन्होंने पाठशाला बनाई है। जो द्वितीय जो ईसाई मिशनरियों का जो द्वितीय ईसाई मंडल आया था उसने लाहौर में एक पाठशाला स्थापित की थी, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और तृतीय जेसुइट मिशन जो आया है वो पंद्रह सौ पंचानवे में आया है और ये भी लाहौर में आया था। इसमें जेरोम जेवियर शामिल है और इमैनुअल एक शामिल है, दूसरा पिन्हेरो और वेनेडिक्ट डी गोएज। तो उसमें चार लोग आए थे एक साथ में। तो पूछ देगा कि पंद्रह सौ पंचानवे में Akbar के काल में लाहौर में एक जेसुइट मिशन आया था और निम्न में से उसमें कौन शामिल नहीं है, तो तीन उठा के ये दे देगा, जेरोम जेवियर, इमैनुअल, पिन्हेरो, और एक उठा के दे देगा इसमें का एक्वावीवा। अब आपको लगेगा बहुत कठिन क्वेश्चन हो गया है, पता नहीं कहाँ से पूछ दिया है, तो इसको नोट डाउन कर लें, देख लें, ये इंपॉर्टेंट है सारे। और इसके बाद हम जहांगीर के काल में आने वाले यात्रियों का विवरण बताएंगे आपको, और फिर एक एक करके फिर जल्दी जल्दी सारे मिडिवल इंडिया में आने वाले ट्रेवलर जितने भी हैं उनका जो इंपॉर्टेंट विवरण है वो हम सब आपको बता देंगे फटाफट। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें, लाइक करें, अपना कमेंट करें कमेंट सेक्शन में। वीडियो आपको कैसा लगता है, किस तरह आपकी हेल्प करता है, मुझे ज़रूर बताएं। Thank you.